नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पर। तो साथियों, सत्य जब तक जूते पहनता है ना, असत्य पूरे संसार का चक्कर लगा के आ जाता है, ठीक है। तो ये जो कहावत है ना, यूपी में जो लेखपाल भर्ती हुई है उसके लिए एकदम सटीक बैठती है। आपको मालूम है कि लेखपाल भर्ती की जो परीक्षा 31 जुलाई को संपन्न हुई थी और उसकी जो आंसर की थी दो दिन बाद डाल दी गई थी, रिवाइज आंसर की 7 सितंबर को डाल दी गई आयोग के द्वारा। दूसरा, इसमें अब जो आयोग तैयारी कर रहा है वो डीबी के रिजल्ट के लिए तैयारी कर रहा है और बहुत जल्द रिजल्ट भी दे देगा, ठीक है। और अब एसटीएफ की तरफ से एक बहुत बड़ा खुलासा किया गया है। इस खुलासे को होने के बाद अब ये तो स्पष्ट हो गया कि जो ईमानदार व्यक्ति है उसका नंबर तो आना ही नहीं है किसी भी कीमत पे, चाहे आपके 90 मार्क्स से ही क्यों ना हो, आपका नंबर श्योर नहीं है, निश्चित नहीं है कि आपकी इसमें भर्ती में नंबर आ जाए या जॉब लग जाए। रीज़न क्या है? देखो, यूपी में भ्रष्टाचार के सारे रिकॉर्ड ध्वस्त हो चुके हैं अब तक के। जितना भी भ्रष्टाचार हो सकता है उससे दूना भ्रष्टाचार कर दिया इन लोगों ने। कैसे? लेखपाल में पदों की संख्या आठ हज़ार पिचासी है, सबको अवगत होंगे ये लोग आप। उसमें से पंद्रह हज़ार सीटें इन लोगों ने बेच दी, ठीक है। आठ हज़ार पद हैं और पंद्रह हज़ार सीटें बेच दी, मतलब लगभग दूनी, दो सौ परसेंट भ्रष्टाचार कर दिया इन लोगों ने। दूसरा देखो, इसमें जैसे एसटीएफ ने अभी खुलासा किया है, एसटीएफ ने खुलासा किया है कि पंद्रह हज़ार संदिग्ध अभ्यर्थी इस परीक्षा में बैठे थे। पहले एसटीएफ ये कहता रहा कि दो चार मतलब इस कॉलेजों में, स्कूलों में नकल कराई गई है, लेकिन अब एसटीएफ का नया खुलासा है कि पंद्रह हज़ार जो अभ्यर्थी हैं, छात्र छात्रा हैं, वो इसमें संदिग्ध बैठे हैं। दूसरा, आयोग ने बता दिया डीबी की तैयारी कर रहा है। किसके लिए भैया? सीधी बात है, अगर ये पंद्रह हज़ार सीटें बेची हैं तो आयोग तो तैयारी करेगा ही करेगा डीबी की, और सारी सीटें अब भाई मुन्ना भाई ले जाएंगे, आपके लिए कुछ नहीं मिलेगा। जो ईमानदार है, जिसने ईमानदारी से दो दो ढाई तीन तीन साल मेहनत की है, वो बिल्कुल एकदम बेकार हो गया, उसका कोई अर्थ नहीं रह गया, ठीक है। और मैंने बता ही दिया, जिसके नब्बे मार्क्स भी है ना, अब वो उम्मीद ना करे कि इसमें आपकी जॉब श्योर हो जाएगी या लग जाएगी, कोई मतलब ही नहीं रहा। बताओ, अगर आठ हज़ार जगह में पंद्रह हज़ार सीट बेच दोगे तो बचेगा क्या? तो यूपी में सबसे ज़्यादा बड़ा भ्रष्टाचार अब देखने को मिल रहा है। चाहे कोई भी भर्ती हो यूपी में, लगता है कि हाँ भ्रष्टाचार हुआ है, जैसे यूपीएसआई हुआ, यूपी बीडीओ हुआ, लेकिन अब इस जो भर्ती हुई है लेखपाल की, इसमें तो कोई भी रिकॉर्ड ऐसा नहीं रहा जो पहले के रिकॉर्ड हों, सारे रिकॉर्ड इसने ध्वस्त कर दिए। चलो आओ न्यूज़ पे लेके चलता हूँ आपको कि क्या न्यूज़ अखबार में दी गई है। देखो साथी, यूपी न्यूज़, लेखपाल भर्ती परीक्षा में बड़े पैमाने पर धांधली उजागर, परीक्षा में बैठे थे पंद्रह हजार संदिग्ध अभ्यर्थी। इसी से स्पष्ट हो जाना चाहिए तो पंद्रह हजार अभ्यर्थी बैठे थे। आगे देखो, आगे न्यूज़ में क्या रखा है, यूपी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की रिपोर्ट भेजकर ब्यौरा मांगा गया, वहीं भर्ती मुख्य परीक्षा में अब तक प्रदेश भर में सोलवर गिरोह के 21 लोग गिरफ्तार किए गए। एसटीएफ की पड़ताल में चौंकाने वाला तथ्य सामने आया। ये पहले की न्यूज़ है। अब देखो आज की जो न्यूज़ है 28 तारीख की है, ये साढ़े पाँच बजे का, ये यूपी की न्यूज़ है। मैं आगे दिखाता हूँ थोड़ा सा। अब देखो प्रतियोगी परीक्षा में पेपर लीक की घटनाएं लगातार सामने आ रही हैं। हाल ही में Uttarakhand S S C triple S C दो हज़ार इक्कीस परीक्षा का पेपर लीक होने का प्रकरण उजागर हुआ था। एसटीएफ ने इसका राज पर्दाफाश किया था और आरोपितों को गिरफ्तार भी किया था। इससे पहले लेखपाल भर्ती मुख्य परीक्षा में प्रदेश भर में सोलवर गिरोह के 21 लोग गिरफ्तार किए गए थे। अब एसटीएफ की पड़ताल में चौंकाने वाले तथ्य सामने आए हैं। बताया जा रहा है कि लेखपाल भर्ती परीक्षा में करीब 15,000 संदिग्ध अभ्यर्थी शामिल हुए थे। इस तथ्य के सामने आने के बाद भर्ती परीक्षा का पेपर लीक होने का संकट, मतलब शक घेरा गया है। शक किस बात का है? जब 8000 सीटों में 15000 सीट बेच दोगे तो शक का कोई गुंजाइश ही नहीं रही इसमें। आगे देखो और भी कहा गया है, आयोग के ऊपर सवाल प्रश्न चिन्ह उठाए गए, सवाल लगाए गए हैं। एसटीएफ ने यूपी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को पूरे प्रकरण की रिपोर्ट भेजी थी। प्रश्न पत्रों के क्रम के साथ संदिग्ध छात्रों की भूमिका पर सवाल उठाए गए थे। एसटीएफ की ओर से उन छात्रों का ब्यौरा भी आयोग से मांगा गया था। जांच में कुछ खास सेट के प्रश्न पत्र संदिग्ध अभ्यर्थियों को उपलब्ध कराए जाने की शक है। क्रम संख्या और सेट के साथ आयोग की रिपोर्ट दी गई थी कि वह इसे अभ्यर्थियों को चिन्हित करने में मदद करे। हालांकि आयोग की इस दिशा में कोई भी ठोस कार्रवाई नहीं करी गई, मतलब आयोग ने कोई इसका सहयोग ही नहीं किया एसटीएफ का, ऐसे मान लो आप। आगे देखो, आगे नीचे और दे रखा है, इकतीस जुलाई को भर्ती परीक्षा संपन्न हुई थी। इसमें दो पालियों में तो कोई मतलब नहीं है, नीचे दिखाता हूँ और रिपोर्ट इसकी। देखो, एक जैसे सेट में सेधेमारी। एसटीएफ की जांच में पता चला है कि सोलवर गिरोह ने एक ही जैसे सेट संदिग्ध अभ्यर्थियों को उपलब्ध कराए थे। इसमें कई केंद्र व्यवस्थापिकाओं व्यवस्थापकों की भूमिका में संदेह घेरे में हैं। आयोग से संबंधित सेट के प्रश्न पत्र हल करने वाले अभ्यर्थियों के बारे में जानकारी मांगी गई थी ताकि उन्हें स्क्रीनिंग कर मुख्य सरगना तक पहुंचा जा सके। दो सप्ताह से ज़्यादा का समय बीत जाने के बाद भी एसटीएफ को आख्या नहीं सौंपी गई। किसके द्वारा? आयोग के द्वारा। तो इसमें आयोग भी संदेह के घेरे में है, सीधी बात है। और देखो, अभी यूपी में सबसे ज़्यादा उदासीनता बरती जा रही है छात्रों के प्रति, चाहे कोई भी भर्ती हो, चाहे टीचिंग भर्ती हो, चाहे किसी की भर्ती हो, छात्रों के प्रति कोई भी ऐसा रवैया नहीं है छात्रों के हित में हो। सारी की सारी, चाहे प्रशासन हो या प्रशासन, दोनों तरफ से भ्रष्टाचार किया जा रहा है और बच्चे इसमें पिस रहे हैं। ठीक है, जो बच्चे सोच रहे हैं कि हम मेहनत कर रहे हैं कि लग जाएंगे, मुझे ऐसा लगता नहीं है कि इस सरकार की कोई भी दिलचस्पी है बच्चों को सही राह और सही दिशा लगाने के लिए। ठीक है, अब देखो आठ हज़ार सीटें और पंद्रह हज़ार सीटें बेच दी गई, तो क्या इस एक, एक व्यक्ति बेच लेगा? या शासन और प्रशासन दोनों मिले हुए हैं तभी ये काम हो सकता है। और अब मैं बता दूं, जिसके नब्बे मार्क्स भी हैं ना साथियों, जो नब्बे मार्क्स लेके आए ईमानदारी से, अब वो ये ना समझे कि मेरी नौकरी लग जाएगी। भाई सब खत्म हो गया है। अगर एक ही बचा हुआ है इसमें, अगर ये इसमें ये तुम्हारी भर्ती है लेखपाल की, अगर पूरी भर्ती प्रक्रिया निरस्त होती है तभी आप संभव है दोबारा परीक्षा होगी तो तो संभव है कि आपकी नौकरी लगने के चांस रहेंगे। अगर इसका रिजल्ट आता है तो आपकी सारी संभावनाएँ धराशायी हो गई, इसका कोई औचित्य नहीं रह गया, ये पेपर बिल्कुल ख़त्म निरस्त है। अब हम जितने भी एक्सपेक्टेशन करें कि इतनी cut-off जाएगी उतनी cut-off जाएगी, इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जब सीट ही बिक गई आठ हज़ार सीटों में से पंद्रह हज़ार सीटें, तो क्या मतलब रह गया इसका। ठीक है साथियों, तो मैंने सारी बात बता दी और ये भी बता दिया, खुलासा कर दिया एसटीएफ ने कि आयोग भी इसका सहयोग नहीं कर रहा है। तो सीधी बात है, आयोग की ही मिली भगत है इसमें कराने में, और शासन और प्रशासन दोनों ही मिले हुए हैं, तभी इतना बड़ा घपला हो सकता है, अदरवाइज हो ही नहीं सकता। ठीक है, तो आप निश्चिंत रहिए, इस भर्ती की आस बिल्कुल छोड़ दीजिए, या तो इसमें जोर लगा दीजिए कि भर्ती निरस्त हो जाए। ठीक है, कैंसिल कराओ उस भर्ती को, अदरवाइज आपकी जॉब नहीं लगेगी किसी कीमत पर। सच्चाई है, कड़वी लगेगी, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं इस चीज़ का कि आपकी अगर परीक्षा निरस्त हो गई तो आप अगर दोबारा परीक्षा होगी तो, तो आप मान लेना कि आपकी जॉब लगेगी, अदरवाइज़ इसमें जॉब का कोई मतलब नहीं है, किसी की जॉब नहीं लग पाएगी। अस्सी पिचासी नब्बे तक नंबर है, कोई मतलब ही नहीं है उसका भी। और इसमें हकीकत बात है कि इसमें नब्बे से ऊपर बहुत सारे अभ्यर्थियों को जिनको पेपर मिला है उनके नंबर आए होंगे हंड्रेड परसेंट। ठीक है साथियों, और यही था तुम्हारा सारी की सारी, मैंने सार बता दिया। और मैंने एक सुबह पेपर बनाया था एनालाइज करके, मतलब cut-off इतनी जाएगी, उसका भी कोई औचित्य नहीं है साथियों, सॉरी है उसके लिए, इसका कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि अगर इतने बड़े लेवल पे चीटिंग हुई है तो इसमें कोई भी अंदेशा नहीं रह गया कि इसमें पूरा का पूरा पेपर लोगों को मिल चुका था और लोगों ने अच्छे खासे नंबर लेके आए हैं, और जो ईमानदारी से अस्सी पिचासी नब्बे तक लाए हैं उनका कोई भी जॉब में नहीं लगेगी और ना नंबर आएगा। ठीक है साथियों, धन्यवाद।